दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr CB Singh, फिर हाजिर हूं एक सही सटीक और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन के साथ। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज का। मुझे पता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस समय है पशु का गर्मी पे नहीं आना, आज उसी की बात करूंगा। दोस्तों बहुत सारे आप लोगों ने देखे होंगे वीडियोस, लेकिन आज मैं आपको सबसे सस्ता घरेलू इलाज बताऊंगा कि किस तरीके से आपका पशु गर्मी पे आ सकता है, हीट पे आ सकता है। तो इस वीडियो को आखिरी तक देखना, क्योंकि मैं पहले तो कारण गिनाऊंगा क्या हो सकता है, क्या कारण है, आपको करना क्या-क्या है, और आखिरी में मैं बताऊंगा वो फार्मूला जिसको आपको अपनाना है। वो घरेलू फार्मूला है, लेकिन सबसे बड़ी विशेषता ये है कि वो वैज्ञानिकों द्वारा टेस्टेड है और ट्रायल बेस्ड है। उस पर ट्रायल किए गए हैं जिसमें देखा है कि लगभग छियासठ प्रतिशत केसेस में उससे फ़ायदे हुए हैं। दोस्तों जो Anestrus है या जो गर्मी पे नहीं आना, वो कई कारण हो सकते हैं, लेकिन आज मैं बात कर रहा हूँ पशु आपका ऑलरेडी गर्मी पे आ रहा था, वो एक बार जन चुका है और जनने के बाद या काविंग के बाद, जिसको हम बोलते हैं पोस्ट काविंग Anestrus, मतलब जनने के बाद वो हीट पे आना बंद हो गया है, उसको छः महीने हो गए हैं, सात महीने, आठ महीने, नौ महीने हो गए। दोस्तों हम सभी जानते हैं काविंग के बाद या जनने के बाद एक पशु को लगभग साठ दिन के अंदर किसी भी हाल पे उसको दोबारा गर्मी पर आ जाना चाहिए, क्योंकि वो साठ दिन अपनी जो यूट्रस है, बच्चेदानी को रिपेयरिंग में आ, ले लेता है और वो रिपेयरिंग करता है। उसके बाद रिपेयर होने के बाद, मतलब यूट्राइन इन्वोल्यूशन के बाद दोबारा उसका साइकिल नॉर्मल हो जाना चाहिए और लगभग लगभग नब्बे दिन के अंदर हम उसकी दोबारा गर्भाधान या एआई या आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करा देते हैं। लेकिन कई केसेस में ये बहुत लंबा पीरियड हो जाता है, कई केसेस में ये होता है कि छः महीने, सात महीने, आठ महीने हो गए। तो अब ऐसे केसेस में जो मोस्ट कॉमन कॉज है, जो बहुत बड़ा कारण है, वो होता है नेगेटिव एनर्जी बैलेंस। मतलब दूध का उत्पादन बढ़ा और उसका जो यूटरस था उसने भी थोड़ा सा टाइम लिया इन्वोल्यूशन में या रिपेयर होने में, और इधर आपका दूध का उत्पादन बढ़ता गया तो उसको पोषक तत्व उतने उपलब्ध नहीं हो पाए, स्पेशली एनर्जी। एनर्जी की सप्लाई आप प्रॉपर नहीं कर पाए उस पशु को, और जो भी की उसने दूध के उत्पादन में उपयोग कर ली और उसके अंदर एनर्जी की कमी, ऊर्जा की कमी हुई। कमी के कारण बहुत बड़ा कारण होता है कि वो हीट उसकी डिलेड हो जाती है और वो आप देखते हैं कि कंसीव नहीं होता, जिसके कारण बहुत बड़ा लॉस होता चला जाता है। अब आपको करना क्या है, तो मैं तीन चार बातें आपको बताऊंगा। सबसे पहला जो, जो एक देसी तरीका है वो मैं सबसे बाद में बताऊंगा। सबसे पहले आपको कहाँ से स्टार्ट करना है, क्योंकि जो कमी उसके अंदर हो चुकी है उसको तो दूर करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ऐसे पशु जो काविंग के बाद उसको पाँच महीने, चार महीने, छः महीने हो चुके हैं, आप उसकी सबसे पहले डीवर्मिंग कराइए, क्योंकि डीवर्मिंग मतलब पेट के कीड़ों की दवाई देनी है, ताकि उसमें अगर वो पेट के कीड़े हैं जिनके कारण वेट लॉस होता है या वो एनर्जी का उपयोग कर लेते हैं या फिर वहाँ ब्लड की कमी हो जाती है, तो वो सबसे पहले उनको आपको ख़त्म करना होगा। तो एक डीवर्मिंग कराइए। डीवर्मिंग कैसे कराना है उसका मैंने वीडियो अलग से बनाया हुआ है, देखिए पेट के कीड़ों को कैसे मारना है। उसके बाद जो दूसरा आपको करना है वो है नेगेटिव एनर्जी बैलेंस, जो ऊर्जा की कमी हुई है उसको दूर करना है। तो उसके लिए आपको अनाज का उपयोग करना है। आप अतिरिक्त कम से कम उसको एक किलो से दो किलोग्राम कोई भी अनाज, बाजरा है, मक्का है, ज्वार है, या फिर अतिरिक्त पशु आहार आपको उपयोग करना है, ताकि उसका जो एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है, आवश्यकता है, वो पूरी हो। और तीसरा आपको एक मिनरल मिक्सचर का उपयोग करना है। मिनरल्स क्योंकि जो calcium, phosphorus, copper, zinc, cobalt, इनका बहुत बड़ा उपयोग होता है प्रजनन तंत्र को चलाने में, तो उनकी भरपाई करिए। उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं बताता हूँ। ये तो आपने उसकी कमी पूरी कर दी, हो सकता है इतना करने पर ही वो हीट पे आ जाए, और अगर नहीं आता तो आपको हीट को इंड्यूस करना है, मतलब थोड़ा सा उसको उत्तेजित करना है। और उसके लिए हम हर्बल जो एक तरीका है वो अपनाएंगे, क्योंकि हमारे बहुत सारे जो प्लांट्स हैं उनकी मेडिसिनल यूज़ होता आया है और उनमें हीट में कई बार वो बहुत ज़्यादा काम करते हैं क्योंकि उनमें एस्ट्रोजेनिक प्रॉपर्टी होती है। तो आपको करना क्या है, वो जो फार्मूला अपनाना है उसको बड़े ध्यान से सुनिए। और ऐसे पशु को मैं फिर से बता रहा हूँ जो हीट पे नहीं आ रहे हैं और काविंग उनकी हो चुकी है, आप परेशान हैं, तो वहाँ पे उपयोग करना है। तो इस केस में मैं बता दूं कि 66 से परसेंट से ऊपर रिजल्ट मिले हैं, मतलब ऑलमोस्ट 70% केसेस में इसमें रिजल्ट मिले हैं। ये प्रूवन है, ट्रायल बेस्ड है, वैज्ञानिक आधार पे है, तो इसको आप आराम से उपयोग कर सकते हैं। तो इसमें दो इंग्रेडिएंट, दो चीज़ें आपको उपयोग करनी है, इनका मिश्रण बनाना है। सबसे पहला है मेथी दाना, मेथी सीड, जिनको मेथी सीड ये लेना है आपको 200 ग्राम पर डे पर एनिमल या पर काउ। 200 ग्राम मेथी दाना आप लिख लीजिए चाहे तो, 200 ग्राम मेथी सीड ये आसानी से घर में उपलब्ध हो जाता है, इसको 200 ग्राम लेना है। और साथ में आपको लेना है 50 ग्राम लेना है आपको अशोका वृक्ष जो होता है, अशोका ट्री जिसको बोलते हैं, उसकी बार्क, छाल को लेना है 50 ग्राम प्रति एनिमल प्रति डे, प्रतिदिन आपको इसको उपयोग करना है। और ये दोनों का मिश्रण बना के आप लड्डू बना लें या उसका जो मेथी है उसको उसके साथ इसको मिक्स कर लें, गुड़ के साथ मिक्स कर लें, और इस मिश्रण को आपको लगभग 20 दिन तक उपयोग करना है। 20 दिन तक जब आप उपयोग करेंगे तो हो सकता है वो 10वें दिन ही हीट पे आ जाए, हो सकता है 15वें दिन आ जाए, तो उसके बाद 1-2 दिन और यूज़ करिए, उसके बाद इसको बंद कर दीजिए।
अब ये जो हीट आएगी इसके बाद करना क्या है आपको, जो फर्स्ट हीट है वो आप चाहें तो उसको छोड़ सकते हैं क्योंकि काफ़ी टाइम से वो हीट पे नहीं था। उसका साइकिल नेक्स्ट टाइम से बिल्कुल नॉर्मल साइकिल होगा क्योंकि आपने उसको पेट के कीड़ों की दवाई दे दी, आपने उसकी प्रॉपर एनर्जी की रिक्वायरमेंट पूरी कर दी, मिनरल्स की पूरी कर दी और इसके साथ साथ आपने एक हर्बल मेडिसिन उसको दे दी जिसके कारण उसकी हीट इंड्यूस हो जाएगी। और ये करने के बाद आप याद रखिएगा ये जो पशु है ये रेगुलर साइकिल पे आएगा तो आपका जो काविंग का जो इंटर काविंग जो पीरियड है वो कम हो जाएगा और दोबारा फिर से एनिमल तैयार होगा। आप उसकी एआई कराइए और एआई करते समय विशेष ध्यान रखिएगा कि उसकी जो हीट का जो डिटेक्शन है वो प्रॉपर करिए, हंड्रेड परसेंट वो हीट पे आकर कंसीव भी करेगा। दोस्तों आप हमेशा जानते हैं कि मैं ऐसे कुछ आइडियाज़ लेकर आता हूं जो साइंस पे बेस्ड होते हैं, या तो दूध का उत्पादन बढ़ाने वाले या फिर आपके खर्चे कम करने वाले। इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी मदद कीजिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक पहुंच सकें। दोस्तों यूं ही साथ बनाए रखिए। जय हिंद।